हेलो दोस्तों, मैं Pankaj Sharma आपको मैं अपना चैनल Tech Tips Tak में बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के वीडियो के माध्यम से मैं बताऊंगा कि आप कैसे अपने फेसबुक अकाउंट को हैक होने से बचा सकते हैं और इस साथ ही साथ ये भी बताऊंगा कि आप अभी तक जिस जिस फ़ोन में अपना फेसबुक अकाउंट को लॉगिन किए हैं वो आपको यहाँ से देखने को कैसे मिल जाएगा। ये जो मिलेगा आपको फेसबुक अकाउंट के माध्यम से ही मिलेगा देखने को कि अभी तक आपने किस किस फ़ोन में अपना फेसबुक अकाउंट को लॉगिन किया है और वहाँ से बिना लॉग आउट किए वापस आए हैं या लॉग आउट करके आए हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हाँ दोस्तों, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पे जा कर के क्लिक करके साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारा हर एक वीडियो का अपडेट आप तक पहुंच। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आपको मैं यहां बताने वाला हूं कि आप अपने फेसबुक अकाउंट को कैसे हैक होने से बचा सकते हैं। तो इसके लिए आपको अपने फेसबुक अकाउंट को लॉगिन करना है, जैसे कि मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया है। उसके बाद आपको थ्री डॉट पे जाना है। थ्री डॉट पे जाने के बाद आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको यहाँ सेटिंग एंड प्राइवेसी का ऑप्शन मिलेगा, इसको क्लिक करना है। उसके बाद आपको सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इसको भी क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ आपको सिक्योरिटी एंड लॉगिन को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। यहाँ आपको सी ऑल पे क्लिक करना है। सी ऑल पे क्लिक करने के बाद यहाँ आपको अभी तक जिस जिस फ़ोन में आपने अपना फेसबुक अकाउंट को लॉगिन किया है यहाँ आपको देखने को मिल जाएगा। यहाँ आपको आने के बाद यहाँ पे log out of all session को क्लिक करके यहाँ से आपको सबको लॉग आउट एक ही साथ कर लेना है। और अभी जिस फ़ोन में आप अपना फेसबुक अकाउंट यूज कर रहे हैं वहाँ पे ही वो आपका फेसबुक अकाउंट जो है वो साइन इन रहेगा। उसके बाद आपको बैक आना है। बैक आने के बाद आपको थोड़ा नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपको एक सेटिंग देखने को मिल जाएगा, सेटिंग ऑफ एक्स्ट्रा सिक्योरिटी। यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। आपको यहाँ नोटिफिकेशन ऑफ देखने को मिल जाएगा, मैसेंजर ऑफ देखने को मिल जाएगा, टेक्स्ट मैसेज ऑफ देखने को मिल जाएगा। इसको तीनों को आपको ऑन करना है, जिससे क्या होगा कि अगर आपका कोई भी फेसबुक अकाउंट कोई दूसरे डिवाइस में लॉग इन करता है तो यहाँ आपको नोटिफिकेशन के जरिए आपको फेसबुक को मिल जाएगा कि आपका कोई फेसबुक अकाउंट लॉगिन कर रहा है। उसके बाद मैसेंजर को ऑन करते हैं तो यहाँ भी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। उसके बाद टेक्स्ट मैसेज को करते हैं तो आप अपने फेसबुक में आप जो भी नंबर डाले हैं वहाँ पे आपको मैसेज मिल जाएगा कि आपका जो फेसबुक अकाउंट है दूसरे डिवाइस में अभी साइन इन हो चुका है। जिससे क्या होगा कि आप अपने फेसबुक अकाउंट को जल्द ही उसका पासवर्ड को चेंज कर लेंगे। यही यहाँ से फ़ायदा होगा आपको लॉगिन अलर्ट के ज़रिए। तो जैसे मैं यहाँ से ऑन कर लेता हूँ इसको।
आप देख सकते हैं कि यहाँ ऑन करने के बाद मेरे पास मैसेज एक आ गया है फेसबुक की तरफ से। अब क्या होगा कि अगर मेरा फेसबुक अकाउंट अगर कोई दूसरे डिवाइस में लॉगिन होता है तो यहाँ मेरे को नोटिफिकेशन मिल जाएगा। उसके बाद यहाँ मैसेंजर को भी मैं ऑन कर लेता हूँ। और इसी तरह आप अपने टेक्स्ट मैसेज को भी कर सकते हैं। यहाँ मैं टेक्स्ट मैसेज को ऑन नहीं करूँगा, मैं बाद में कर लूँगा, क्योंकि अभी मैं अगर टेक्स्ट मैसेज को ऑन करूँगा तो यहाँ मेरा फ़ोन नंबर जो होगा वो शो करेगा, जो मैं सिक्योर रखना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ से बैक आ जाता हूँ। एक बार फिर से आपको बता देता हूँ आपको क्या करना है। आपको अपने फेसबुक को ओपन करना है। फेसबुक को ओपन करने के बाद सेटिंग को क्लिक करना है। सेटिंग को क्लिक करने के बाद आपको सिक्योरिटी एंड लॉगिन को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिलेंगे। यहाँ पे सी ऑल पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से आपको लॉग आउट ऑल सेशन पे क्लिक कर देना है। आप जिस भी डिवाइस में अभी तक फेसबुक अकाउंट लॉगिन किए हैं आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा, उसको यहाँ से लॉग आउट कर देना है। उसके बाद नीचे आना है। नीचे आने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस देखने को मिलेगा। आपको एक यहाँ पे सेटिंग देखने को मिल जाएगा, इसको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ जो है नोटिफिकेशन, मैसेंजर और टेक्स्ट मैसेज, इसको ऑन कर देना है। इसके आपको यहाँ तीनों को ऑन कर लेना है, जिससे क्या होगा कि आपका अगर फेसबुक अकाउंट किसी दूसरे डिवाइस में अगर ऑन होता है तो आपको यहाँ पे मैसेज के जरिए आपको अलर्ट मिल जाएगा कि आपका फेसबुक अकाउंट किसी दूसरे डिवाइस में ओपन हो चुका है। बस यही जानकारी आपके साथ शेयर करना था। अच्छा लगे तो शेयर करें और, और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें।